प्रणधार सुंदर साथ जी, किरंतन का यह एक सौ तेरहवां प्रकरण पूर्णतः चितवनी से संबंधित है। हम इस नश्वर संसार में बैठे हैं और इस संसार में बैठकर हमें अपने प्राणेश्वर को अपने धाम हृदय में कैसे देखना है, उस पर यह प्रकरण प्रकाश डालता है। चतुर चौकस चेतन अति चोपसु, कुवत कर सब अंग कमर कसे। यह चौपाई बहुत कुछ कह रही है उन सुंदर साथ से जो सोचते हैं कि राज्य तो बहुत दूर परम धाम में है, हमारी अंतरात्मा की पुकार वहां तक कैसे पहुंच पाएगी, क्या हम राज्य को देख पाएंगे या नहीं। पहली तो बात यह है कि अक्षरातीत कोई मनुष्य नहीं है। मनुष्य तो अंधा हो सकता है, बहरा हो सकता है, गूंगा हो सकता है, किंतु वह अक्षरातीत है जो सर्वशक्तिमान है, सकल गुण निधान है। Veda ने कह दिया, दुरात सुदूरे तद एव यह अंत के जा। वह इतना दूर है कि मनुष्य की बुद्धि उसका आकलन नहीं कर सकती, और इतना निकट भी है कि मनुष्य उसके बारे में सोच भी नहीं सकता कि प्रियतम परब्रह्म हमारे कितने निकट है। किंतु जब माया का अंधकार छाया होता है तो जीव को ये बोध ही नहीं हो पाता कि प्रीतम हमारे सबसे अधिक निकट है। वाणी में सर्वत्र कहा है, हक नजीक से रख से, जो प्राण की नली से भी निकट है, उस प्रीतम अक्षरातीत को सुंदर साथ ने यह समझ रखा है कि हमारी पहुंच उन तक नहीं हो सकती, इसलिए हम किसी मंदिर की शरण ले लें, किसी आश्रम की शरण ले लें, किसी व्यक्ति विशेष की शरण ले लें, और इस स्थिति में वो राज्य की चितवनी से दूर हो जाते हैं। समझते यही है कि कुछ चढ़ावा चढ़ा दिया जाए तो ये काम सरल हो जाएगा, किंतु बात यह नहीं है। प्रिया प्रियतम के बीच में कोई दूरी नहीं होती। यह प्रकरण इस तथ्य को दर्शा रहा है कि प्रीतम कैसे हैं, चतुर चौकस चेतन अति चोपसो। प्रेम की लीला में अत्यधिक चतुर है। चतुर किसको कहा जाता है? जिसकी बुद्धि हमेशा क्रियाशील हो और यथार्थता को ग्रहण कर ले, वो व्यक्ति चतुर कहलाता है। उस व्यक्ति को चतुर नहीं कहते हैं जो दूसरे के सुख को छीनता है अपनी बुद्धि की चतुराई से या किसी तरह से पीड़ा देता है।
चौकस किसको कहते हैं? चौकस वह है जो हर पल सजग रहे, चेतन और अति चोपसो। प्रियतम के अंग अंग में चातुर्यता है, सजगता है, चेतनता है और अत्यधिक उमंग है। किस लिए? कि मेरी प्रियतमा माया के संसार में मुझे याद कर रही है, मेरी एक एक अंग की शोभा को देखने में तल्लीन होना चाह रही है। हम सुंदर साथ संभवतः परम धाम की वहदत के वास्तविक रहस्य को नहीं जान पाते। एक एक इंद्रिय गुण पांचों परिक्रमा में यह बात दर्शाई दी गई है कि परम धाम में राज्य के, श्यामा जी के या सखियों के एक एक इंद्रिय में सभी गुण होते हैं। आंखें देखती हैं तो आंखें बोल भी सकती हैं। वहाँ की धरती, हवा, वायु, आकाश सब कुछ आत्मा के स्वरूप है। इसलिए इस नश्वर संसार में बैठकर नश्वर संसार के भावों से उस सत्य को यथार्थ रूप से नहीं समझा जा सकता। प्रियतम के एक एक अंग में जो सजगता, चैतन्यता और उमंग की बात कही गई है, साथ में बौद्धिक चतुराई की बात कही गई है, इसका तात्पर्य क्या है? प्रश्न यह होता है कि चतुर शब्द का प्रयोग तो मानव जगत में होता है, अक्षरातीत के लिए यहाँ चतुर शब्द क्यों कहा गया? इसका भाव यह है कि अक्षरातीत के एक एक रोम में प्रेम के अनंत सागर उमड़ रहे हैं और हमारी आत्मा राज्य के जिस भी अंग की तरफ देखेगी उस अंग में आनंद की ऐसी लहर उमड़ेगी, प्रेम और सौंदर्य की ऐसी लहर उमड़ेगी कि वो हमारी आत्मा की दृष्टि को पूरे नख से सिख तक के श्रृंगार में डुबोएगी। इसीलिए यहाँ चतुर शब्द का प्रयोग किया गया है। सामान्यतः मायावी जगत में ऐसा होता है कि किसी के हस्तकमल के सौंदर्य को देखिए तो वो उस सौंदर्य को देखकर आनंद तो होगा, लेकिन उस सौंदर्य में यह सामर्थ्य नहीं होगी कि पूरे नख से सिख तक की शोभा में डुबोने की सामर्थ्य रखे। यह अवश्य हो सकता है हृदय में स्वतः इच्छा हो तो हमारी नज़र किसी मानवीय सौंदर्य के सभी अंगों को देख सकती है, अन्यथा उस अंग में हमारे हृदय में ऐसी प्रेरणा करने की प्रवृत्ति नहीं होती। किंतु परम धाम के एक एक अंग बोलने वाले हैं।
परमधाम के एक एक अंग प्रेम करने वाले हैं। सभी अंगों का समान सौंदर्य है और सभी अंग अक्षरातीत के हैं, इसलिए हर अंग में परब्रह्म का आनंद है, परब्रह्म का सौंदर्य है, परब्रह्म की लीला है और परब्रह्म का एकत्व भी है। देखने वाला भी तो वही है, जिसको देखा जा रहा है वह भी वही है। इसलिए प्रिया प्रीतम की इस लीला में, प्रिया प्रीतम के इस लीला रस सागर में यदि हम डूबने का प्रयास करते हैं तो ऐसा लगेगा कि राज्य के एक एक अंग में हमारी आत्मा को आनंद देने के लिए उमंग भरी है। वे अंग सजग हैं, पल पल चैतन्यता है उनमें, और इस तरह से हमारी दृष्टि को आनंद और सौंदर्य के रस में डुबो देते हैं कि आत्मा उधर उस सागर से निकलने की कभी सोच भी नहीं सकती। इसी को कहा है, कुवत कर सब अंग कमर कसे। एक एक अंग ने अपनी पूर्ण शक्ति के साथ तैयारी कर ली है। कुवत कर सब अंग कमर कसे। कमर कसने का से क्या होता है? तैयार होना। हर पल अंग, एक एक अंग तैयार है। यदि आप राज्य के नेत्रों की तरफ देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये नेत्र मुझे देख रहे हैं। इन नेत्रों से अक्षरातीत के हृदय का आनंद, प्रेम, आनंद हमारी आत्मा के हृदय में उमड़ता जा रहा है। इसी सागर की चपाई में कहा है, फिर नेत्रों नेत्र मिलाइए जो उपजे आनंद घन, तो प्रेम रसायन पीजिए जो आत्म थे उत्पन्न। प्रीतम के नेत्रों से अपने नेत्र मिलाइए तो परिणाम क्या होगा? हमारी आत्मा के धाम हृदय में अनंत प्रेम, अनंत आनंद की वर्षा होगी और तब हमें वहदत के रस की एक झलक मिलेगी। इसको कहते हैं एक रस हो ये इश्क सो। एक रस्ता, एक रस्ता का तात्पर्य क्या है? जो हम हैं वो भी वही है, जो वह है हम भी वही हैं। हम हक में, हक हम में और हक बिना सब ख्वाब। इसकी जब अनुभूति होने लगे, एकत्व, क्योंकि प्रिया प्रीतम के बीच में कोई सत्ता की दीवार नहीं होती, स्वामी सेवक का भाव नहीं होता, दास और स्वामी वहां कोई नहीं होता। इसलिए प्रेम की एक रस्ता, एक रस हो ये इश्क सो चले प्रेम रस पूर, फिर फिर प्याले लेते श्याम श्यामा जी हजूर। और तब हमारी आत्मा के धाम हृदय में युगल स्वरूप के नक्श से सिख तक की छवि दृष्टिगोचर होने लगती है। कुवत कर सब अंग कमर कसे, एक एक अंग अपनी पूर्ण शक्ति के साथ। नेत्रों की विशेषता क्या है? हृदय का प्रेम उड़ेलना। हृदय कमल की विशेषता क्या है? प्रेम में और वृद्धि करना।
चरण कमलों की विशेषता क्या है? सर्व समर्पण की भावना देना। हस्त कमलों की विशेषता क्या है? एकत्व का अनुभव कराना। इस तरह से हर अंग में विशेषता इस संसार में होती है, किंतु परम धाम के हर अंग में सभी विशेषताएं हैं। हर अंग प्रेम के रस में डुबोने वाला है, आनंद के रस में, एकत्व के रस में, और हमें खिलवत के रस में डुबोकर एक मार्फत विज्ञान की अवस्था प्राप्त कराने वाला है। मार्फत के अंतिम चरण जिसमें केवल तू रह जाए, स्वयं का अस्तित्व समाप्त हो जाए, यही तो अध्यात्म का चरम लक्ष्य है और यही बताने के लिए तो ये खेल बना था। महामती जी की आत्मा हम सुंदर साथ को इस मायावी जगत में रहते हुए भी परम धाम के सर्वोच्च लक्ष्य जिसका निर्णय कराने के लिए माया में हमें लाया गया है और परम धाम की वाणी दी गई है ताकि हम जान सकें कि वहदत एकत्व की मार्फत, एकत्व का सर्वोच्च रहस्य क्या है। परम धाम में सभी एक दूसरे को रिझाते हैं, किंतु कोई समझ नहीं पाता कि एक ही अक्षरातीत सभी रूपों में है। सखियां अपने को अलग समझ रही हैं, श्यामा जी अलग समझ रही हैं, ये समझ रहे हैं कि हम राजी को रिझाते हैं। इनको ये पता नहीं था कि तुम और राज्य दो नहीं हो। अध्यात्म का सर्वोच्च ज्ञान यही कहता है, एक अक्षरातीत ही सर्वोपरि है और वही सब कुछ है। परम धाम के एक एकत्व के रस में यदि हम डुबकी लगाएं तो हमें स्वयं के अस्तित्व का समापन करना ही होगा। किंतु देखा जाता है जब इस मायावी जगत में हमारी आंखें खुलती हैं तो हमारा जीव इस ऐसे संसार में फंसा पड़ा है जिसमें परमात्मा को पाने के लिए संसार के लोग न जाने कौन-कौन से रास्ते अपना रहे हैं। कोई पत्थर की मूर्ति को छप्पन भोग लगा रहा है, फूल पत्ती चढ़ा रहा है, कोई किसी देवी के आगे पशुओं की बलि दे रहा है। वो सोचता है कि देवी खुश हो जाएंगे, हमारी इष्टा इच्छा पूर्ति कर देंगे। कोई अपने माथे को तिलक चंदन से श्रृंगारित कर रहा है, कोई गले में माला पहने बैठा है, कोई जप कर रहा है, कोई तप कर रहा है, कोई आंखें बंद किए हुए ध्यान करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन परम धाम का प्रेममयी ध्यान, प्रेममयी चितवनी किसी को मालूम नहीं कि हम किसकी धारणा करें, किसका ध्यान करें। इसलिए कोई निराकार में भटक रहा है, कोई साकार में भटक रहा है, कोई जड़ पदार्थों में भटक रहा है। ये ऐसा तमाशा है जिसमें सर्वस्व को प्रीतम के प्रेम में समर्पित करने की भावना कहीं से परिलक्षित नहीं होती। इसलिए यह प्रकरण परम धाम के उन आत्माओं की आंखें खोलने के लिए है। इसमें यह दर्शाया गया है, परम धाम की आत्मा, तू यह मत सोच कि तू ध्यान करेगी और प्रियतम तुम्हारे प्रति उदासीन बैठे रहेंगे। प्रियतम के अंग अंग यह बाट देख रहे हैं कि तेरी दृष्टि का मूल मिलान में पहुंचेगी।
और तू नख से सिख तक उनके अंगों को देखेगी, जब तेरी दृष्टि उधर पहुंचेगी तो उनके एक एक अंग में जो प्रेम का, सौंदर्य का, आनंद का, एकत्व का रस समाया है, वह रस तुम्हारे हृदय में कैसे प्रेरित हो, इसके लिए एक एक अंग में चतुरता है, सजगता है, चैतन्यता है और हर अंग में उमंग भरी है कि परम धाम की जो भी आत्मा मुझे देखेगी, मैं अपने प्रेम और आनंद के रस में उसको डुबोऊंगा। सुंदर सज्जा सनकूल तन रूह रची। इस खेल में परम धाम की आत्मा ने अपने प्राणेश्वर से मिलने का निर्णय किया है, इसलिए उसके अंग अंग में प्रसन्नता है और उसने अपनी आत्मा के धाम हृदय में अति सुंदर सज्जा तैयार कर रखी है। सागर ग्रंथ में एक चौपाई आती है, अंतस्करण आत्म के जब ये रहियो समाय, तब आत्म परात्म के रहे न कुछ अंतराय। परात्म की जो स्थिति है वो स्थिति इस खेल में हमें प्राप्त हो सकती है जब हमारी आत्मा के हृदय में प्रीतम की छवि बस जाए। हमें ये भाव रखना होगा कि हमारी आत्मा का हृदय धनी का धाम है। ये चौथे चरण में ये बात कही जा रही है। मासुक दिल मोमिन मोहल माहे बसे। मासुक प्रीतम श्री राज्य कहाँ बसते हैं? दिल मोमिन मोहल। प्रीतम का घर कहाँ है? जिस रंग महल की बात हम परिक्रमा में पढ़ते हैं, जिस मूल मिलावे की बात पढ़ते हैं, वो कहाँ है? दिल मोमिन। आत्मा का हृदय ही प्रीतम का रंग महल है जिसमें वो निवास करते हैं। ऊपर तले अर्श न कहा, अर्श कहा मोमिन के लोग। एक विचारधारा ऐसी भी है जिसमें यह दर्शाया जाता है कि परम धाम में ही केवल राज्य है, किंतु श्रृंगार के दूसरे प्रकरण में इस तथ्य को दर्शाया गया है कि आत्मा के हृदय में संपूर्ण परम धाम बसता है। आत्मा जहां भी है उसका हृदय ही धनी का धाम होता है। ऐसी स्थिति में वो विचारधारा ये तर्क प्रस्तुत करती है कि ये परात्म के लिए कही गई है बात। परात्म के हृदय में राजी है, परात्म के हृदय में परम धाम है, किंतु आत्मा के हृदय में नहीं। प्रश्न यह होता है, यदि यह बात है तो ये चौपाई क्यों कही जाती है कि अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, माहे अर्श की सब बिसात। परम धाम की संपूर्ण सामग्री हमारी आत्मा के धाम हृदय में है, परम धाम की संपूर्ण शोभा। और स्पष्ट कह दिया है, ना तो दिल आदमी का क्यों अर्श कहा जाए।
अर्श तन दिल में ए दिल, दिल अंतर पट को चुना है। हमारी आत्मा का दिल जो है परात्म के दिल का प्रतिबिंब है। अर्श तन जिसको कहते हैं परात्म, अर्श तन दिल में ए दिल, यानी अर्थात परात्म के हृदय में हमारी आत्मा का हृदय है। दिल अंतर पट कुछ ना है, दोनों में कोई अंतर नहीं होता। इसलिए जो परात्म के हृदय में है वो हमारी आत्मा के हृदय में भी है। आवश्यकता यही है कि उस माया के पर्दे को हटा दिया जाए, जिसके कारण आत्मा अपने धाम हृदय में विद्यमान परम धाम की शोभा को नहीं देख पा रही है, युगल स्वरूप को नहीं देख पा रही है। और इसके लिए तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में हमें स्वयं के स्वरूप को जानना होगा और उस प्रकाश में परम धाम का प्रेम लेकर जब हम अपनी सुरता परम धाम की तरफ मोड़ेंगे, क्षर अक्षर से परे जाएंगे, तो हमें आभास हो जाएगा कि जो परम धाम में सब कुछ है वो तो हमारी आत्मा के धाम हृदय में भी सूक्ष्म रूप से कहीं न कहीं विद्यमान है। लेकिन हमारी दृष्टि माया के ऊपर पड़ी हुई थी, मायावी तन के ऊपर, माया के जीव के ऊपर, इसलिए हमें अपने स्वरूप का बोध नहीं हो पा रहा था। हमें अपने निज स्वरूप का बोध दिलाने के लिए, निज आनंद को दिलाने के लिए, एकत्व के स्वरूप में विलीन करने के लिए और अक्षरातीत के दिल में डुबकी लगाकर मारिफत की सर्वोच्च अवस्था को प्राप्त करने के लिए यह प्रकरण दर्शाया गया है। सुंदर सेज्या सनकूल तन रूह रची, मासूक दिल मोमिन मोहल माहे बसे। हमारा प्रीतम मासूक कहाँ रहता है? हमारी आत्मा के हृदय में। और उसको पाने के लिए पाया तो उसको जाता है जो कभी नहीं मिला होता है। हाँ, ये अवश्य है इस खेल में पाने के लिए। वो तो अपना ही है, अपना ही नहीं, निज स्वरूप ही है। हमारे और उसके स्वरूप में कोई भेद था ही नहीं, हमने भेद बनाया और उस अभेदता को दर्शाने के लिए खेल बनाया। महामती जी की आत्मा ने सब सुंदर साथ को अध्यात्म के चरम लक्ष्य को पाने के लिए इस प्रकरण में प्रेरित किया है और इस सत्य को उजागर किया है कि सभी समझ जाएं कि हमारी आत्मा का हृदय धनी का धाम है और इस लक्ष्य को पाने के लिए आत्मा के अंग में प्रसन्नता है। वो परात्मा का श्रृंगार सज चुकी है और अपनी आत्मा के धाम हृदय में प्रीतम के लिए अति सुंदर सेज्या उसने तैयार की है। ऐसी सेज्या जिसके पलंग के पाए इल्म के हों, उस पर बिछौना है ईमान का, विरह के फूलों से सेज्या को तैयार किया गया हो और प्रेम की चादर उस पर बिछा दी गई हो। ऐसी सेज्या पर परमधाम की आत्मा अपने प्राणेश्वर के विराजमान होने की बाट देख रही है।
उसका प्रियतम कैसा है, ये आगे की चौपाई में दर्शाया जा रहा है। मन तन जोवन चढ़ता नौतन, आया अमरद आशिक इश्क गंजले। उस अर्श की सज्जा पर अति सुंदर किशोर स्वरूप वाला प्रीतम प्रेम का अनंत भंडार लेकर के विद्यमान होता है। उसके मन में क्या है? केवल प्रेम, केवल आनंद। तन कैसा है? यौवन से भरपूर, सौंदर्य की पराकाष्ठा है, किशोरावस्था। मन तन यौवन चढ़ता नवतन, सौंदर्य की पराकाष्ठा लिए हुए वो किशोरावस्था का स्वरूप है जो हर पल नित्य नवीन दिख रहा है। उसमें कभी ह्रास नहीं होता, कभी न्यूनता नहीं आती। ऐसा प्रेम का स्वरूप है जिसका वर्णन करने के लिए बुद्धि कुंठित हो जाती है, शब्द रुक जाते हैं। अधुर अमृत मुखदंत रसना रस। प्रीतम के होठ कैसे हैं? अमृत। अमृत कहते हैं जिसका सेवन करने के बाद मृत्यु को प्राप्त न हुआ जाए। अधरामृत, प्रेम की भाषा में एक शब्द आता है अधरामृत, उसी को यहाँ अधुर अमृत कहा गया है। प्रीतम के होठों की तरफ, अधरों की तरफ यदि हमारी दृष्टि जाती है तो ऐसा लगता है कि वे अमृत का अनंत सागर अपने अंदर संजोए हुए हैं। और उन होठों को देखने के बाद ऐसी कौन सी आत्मा है जो प्रेम के अनंत सागर में स्वयं को न डुबो सके। अधुर अमृत मुखदंत, मुख क्या है? सौंदर्य का सागर है, क्योंकि मुख में नस्का भी है, कान भी है। पूर्ण मुखारविंद अतिशय सुंदर लग रहा है। अधुर अमृत दंत रसना रस, दांत कैसे हैं? अनार के दानों की तरह अति सुंदर लालिमा और सफेदी से मिश्रित। रसना वाणी कैसी है? प्रेम के रस में डूबी हुई। होठ मुखारविंद, संपूर्ण मुखारविंद और दांत अमृत के सागर को अपने अंदर समेटे हुए दृष्टिगोचर हो रहे हैं। भाव क्या है? जब हमारी दृष्टि राज्य के मुखारविंद पर पड़ती है तो दिखने में आता है कैसा है वह मुखारविंद।
आगे की चौपाई में इस सत्य को दर्शाया गया है। मुखारबिंद से तात्पर्य पूर्ण मुखारबिंद से है, जिसमें नासिका भी आ जाएगी, नेत्र भी आ जाएंगे, कान भी आ जाएंगे, जिसका वर्णन तीसरी चौपाई में आगे किया जा रहा है। किंतु इस चौपाई के तीसरे चरण में यह बात दर्शाई गई है कि होठ और मुख और दांत अमृत के रस में ओतप्रोत है। ऐसा लगता है कि साक्षात अमृत ने ही होठों का रूप धारण कर लिया हो। मुख को खोलिए तो मुस्कुराते हुए मुखारविंद के दांत ऐसे लगते हैं जैसे श्वेत और लालिमा से भरे हुए अनार के दानों की तरह। जब अक्षरातीत के मुख से शब्द निकलते हैं तो लगता है कि आनंद का एक सागर ही उमड़ पड़ा हो। नित्य नए सुंदर सब देखे चढ़ते, नित्य ही नवीनता है इनमें, नित्य नवीनता इनके अंदर है, सभी सुंदर है और पल पल लगता है कि पल पल इनकी सुंदरता में, इनके प्रेम में, इनके सौंदर्य में, इनके आनंद में वृद्धि होती जा रही है। यह स्थिति कब है? जब हमारी आत्मा अपने प्राणेश्वर के दीदार के लिए मूल मिलाप में पहुंचती है। एक चीज हमें ध्यान रखना होगा कि हमने कागज के नक्शे पर परम धाम को देखा है, इन माया की आंखों से हमने परम धाम को तो देखा नहीं होता। इसलिए परम धाम कहाँ है, इस तत्व पर जब हम प्रकाश डालते हैं तो ज्ञान दृष्टि से जब हम देखेंगे तो हम अपनी सुरता को इस चौदह लोक वाले ब्रह्मांड से परे ले जाते हैं, निराकार को पार करते हैं, बेहद मंडल को पार करते हैं और संकल्प से मानते हैं कि इसके ऊपर बेहद मंडल के परे परम धाम है। बेहद का तो अर्थ ही होता है जो अनंत है। निराकार भी मानवीय बुद्धि के लिए अनंत है, बेहद ईश्वरीय सृष्टि के लिए अनंत है और परम धाम ब्रह्म सृष्टि के लिए अनंत होता है। प्रश्न यह है कि जिस निराकार को कोई पार नहीं कर सकता अपनी मानवीय बुद्धि से, उसके परे की कल्पना कैसे करें हम? क्या हम कागज पर गोलाई का निशान बना लें कि ये हद को पार किया, ये बेहद को पार किया, ये परम धाम को में अब हम पहुंच गए? ऐसी स्थिति में हमें या बौद्धिक दृष्टि से तो हम चिंतन विवेचन कर सकते हैं, किंतु यदि हम अंतरात्मा की आंखें खोल लें तो यह लगेगा कि सारा परमधाम जब हमारी आत्मा के हृदय में है तो मूल मिलावा भी हमारी आत्मा के हृदय में ही होगा। यह सत्य है कि हद बेहद से परे परम धाम है, किंतु वह परमधाम हमारी आत्मा के हृदय में ही बसता है। इसलिए हमें चितवनी में दोनों भावों को लेकर चलना होगा। ज्ञान दृष्टि से हमें हद बेहद के पार चलना है और प्रेम की दृष्टि से हमें भी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर को देखना है। ज्ञान और प्रेम एक दूसरे के पूरक होते हैं। यह पूर्णतः सत्य है कि हद बेहद से परे हमें चलना होगा, किंतु ये कब तक? जब तक संकल्प चल रहा है कि हमने कालमाया युगमाया को पार किया। जब प्रेम का रस आता है तो अनंत परम धाम हमारी आत्मा के धाम हृदय में दृष्टिगोचर होने लगता है, क्योंकि मासूक दिल मोमिन मोहल माहे बसे। मासूक मोमिन ब्रह्मात्मा के हृदय में ही रहता है, क्योंकि वही उसका रंगवाल है। आत्म ब्रह्मात्मा का हृदय अक्षरातीत का रंग महल है जिसमें वो निवास करते हैं। इस चौपाई के चौथे चरण में ये बात कह दी गई है। मासूक दिल मोमिन मोहल माहे बसे और सुंदर सेज्या सनकूल तन रूह रची। प्रियतम ने दीदार देने के लिए अपने अंग अंग में चैतन्यता जो भर रखी है, उमंग भर रखी है, उनकी प्रियतमा आत्मा अपने धाम हृदय को सेज्या बना करके बाट देख रही है कि प्रीतम के चरण कमल कब इस पर आए और जी भर कर वो देखें, जी भर कर बातें करें और जी भर कर उनकी बातों को सुनें। ऐसी स्थिति में जब वो प्रेमयी चितवनी की तरफ कदम बढ़ाती है तो उसको शरीर का आभास नहीं रहेगा। अब तक जो उसने कालमाया युगमाया को पार किया होता है वो सारी स्थिति समाप्त हो गई रहती है। अब उसको एक ही बात है, क्योंकि उसने परात्म का श्रृंगार कर लिया है। जब परात्म का श्रृंगार कर लिया है तो कालमाया को भूल चुकी है। कालमाया में उसका क्या तन है इसका भी उसकी कोई ध्यान नहीं, क्योंकि अब प्रेम का रस है। अब दिमाग नहीं काम कर रहा है, दिल काम कर रहा है, मस्तिष्क की यहाँ कोई आवश्यकता नहीं। हृदय से उमड़ते हुए प्रेम की आवश्यकता है, जिसमें वह आत्म और परात्म को एक कर चुकी है। इसीलिए कहा है कि परात्म का श्रृंगार सज करके हम अपनी आत्मा की धाम हृदय में प्रीतम को बसा सकते हैं। परात्म के भाव में भावित होना होगा। जब तक परात्म के भाव में हम भावित नहीं होंगे, हमारी आत्मा प्रीतम का दीदार कैसे कर सकती है? अब कह रहे हैं, निलवट बंके नयन नासका श्रवण। माथा कैसा है? अति सुंदर। बंके नयन तिरछे नेत्र है, नासिका अति सुंदर है, श्रवण कान अति सुंदर है।
कौल फैल हाल नित्य नवले दिखाए। एक एक अंग का वर्णन किया जा रहा है। कौल का तात्पर्य है कथनी, फैल करनी, हाल यानी रहनी। वाणी का जो रस है, फैल प्रेममयी कीड़ा और हाल आनंद में स्थिति। माथे का कौल यानी माथ जो मस्तक की शोभा है, तिरछे नेत्रों की शोभा है, श्रवण यानी कानों की, कान, नासिका, नेत्र और माथा अपनी कथनी, करनी और रहने की दृष्टि नित्य ही नवीन दिख रहे हैं। इसका अभिप्राय क्या है कि यदि हम राज्य के चाहे नेत्रों की तरफ देखें या माथे की तरफ देखें, नासिका की तरफ देखें या कानों की तरफ देखें, तो ऐसा लगता है कि अति सुंदर भाषा में वे हमसे बात कर रहे हैं। एक एक अंग हमसे बोल रहा है, एक एक अंग हमको अपनी प्रेममयी दृष्टि से देख रहा है और एक एक अंग हमको आनंद के सागर में डुबो रहा है। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि केवल नेत्र ही देख रहे हैं, मस्तक भी हमको देख रहा है, नासिका भी देख रही है, कान भी देख रहे हैं। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि केवल कान कान से ही राज्य हमारी अंतरात्मा की पुकार सुन रहे हैं, नासिका भी सुन रही है, नेत्र भी सुन रहे हैं और माथा भी सुन रहा है। इसी तरह से केवल रसना ही नहीं बोल रही है, मस्तक भी हमसे बातें कर रहा है। तिरछे नेत्रों से जो प्रेम के तीर चल रहे हैं, वे प्रेम के तीर हमारे हृदय में चुभ रहे हैं और हमसे बातें कर रहे हैं। नासिका भी हमको देख रही है, हमसे बातें कर रही है और हमारी बातों को सुन रहे हैं और इसी प्रकार कान भी कर रहे हैं। और हम इनकी कथनी, करनी और रहनी, यानी ये बोल रहे हैं, ये सभी अंग हमको प्रेममयी लीला में डुबोकर पुनः आनंद के सागर में इस तरह से डुबोते जा रहे हैं कि हर पल उसमें नित्य नवीनता है। कभी ऐसा नहीं लगता कि अब इससे आगे कुछ नहीं है। जितना डूबते जाते हैं ऐसा लगता है कि अभी और प्रेम है, और आनंद है, कहीं और छोर नहीं। न उस प्रेम का और छोर है, न उस आनंद का और छोर है और न उस शांति का और छोर है। रूह भी रंग रस चंचल चपल गत। अब आत्मा की स्थिति क्या हो जाती है? रूह भी रंग रस अब हमारी आत्मा जब चितवनी की उस अवस्था में अक्षरातीत के मस्तक को देखती है, होठों को देखती है, नेत्रों को देखती है, नासिका को देखती है, कानों को देखती है, तो उसकी अवस्था क्या होती है? रूबी रंग रस प्रीतम के प्रेम और आनंद में डूब जाती है। चंचल चपलगत उसकी अवस्था क्या हो जाती है? चंचल। एक प्यास है अक्षरातीत के प्रेम को पाने की, आनंद में स्वयं को डुबोने की और डूबकर स्वयं के अस्तित्व को समाप्त करने की, इसलिए इसको चंचल कहा गया है। रूह भी रंगरस चंचल चपलगत, उसकी अवस्था चपल है। चंचल चपल का तात्पर्य क्या है? उसमें आलस्य प्रमाद नहीं है। आत्मा प्रेम को भी पा रही है, आनंद को भी पा रही है, सौंदर्य का भी रस पी रही है, एकत्व का भी रस पी रही है, सब में डूबी पड़ी है। इसलिए इसको यहाँ चंचल और चपल कह करके संबोधित किया गया है। मोहन मोही, मोहन मोही मोहनी मह हो जाए। आप देखिए के जाता या साहित्य के विशेषज्ञ अलंकारों की बात कहा करते हैं। एक ही चरण में चार अक्षर मोहन मोही मोहनी मह हो जाए, यह अनुप्रास अलंकार का कितना सुंदर वर्णन है। मोहन किसको कहते हैं? जो सम्मोहित करता है। कैसा है वह? मोही, सम्मोहित करने वाला है। परम धाम की आत्माओं को सम्मोहित करने वाला है। सम्मोहन का तात्पर्य है अपनी तरफ आकर्षित करने वाला, अपने प्रेम के आकर्षण में खींचने वाला। मोहनी, वो मोहन है अपनी सम्मोहन की शक्ति से। मह हो जाए, मह हो जाने का तात्पर्य है एक रूप हो जाए, अपने सौंदर्य से, प्रेम से, आनंद से परम धाम की आत्माओं को अपनी शोभा श्रृंगार में डुबोकर अपने हृदय में विलीन कर लेने वाला प्राणेश्वर अक्षरातीत जब दृष्टिगोचर होता है तो परम धाम की आत्मा उनके सौंदर्य, प्रेम और आनंद में डूबकर अपने अस्तित्व को समाप्त कर देती है। परम धाम की आत्माओं के लिए यह प्रकरण एक उत्प्रेरक का कार्य कर रहा है कि हमें यह नहीं सोचना है कि राजी हमें नहीं मिलेंगे, क्योंकि इस प्रकरण की चौथी चौपाई में एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही गई है।
पहली चौपाई में के चौथे चरण में जो बात कही गई है, मासूक दिल मोमिन मोहल माहे बसे। यदि हम इस सत्य को अंगीकार कर लेते हैं कि मासूक श्री राजी कहाँ है, मोमिन दिल ब्रह्मात्मा के धाम हृदय में रहते हैं और मोहल माहे बसे, ब्रह्मात्मा का हृदय ही रंग महल है, वही परम धाम है, वही मूल मिलावा है जिसमें मसूक बसे राज्य रहते हैं। इस जागनी के ब्रह्मांड में ज्ञान के प्रकाश को लेकर, Tartam-Vani के प्रकाश को लेकर हमें दृढ़ता से ये अटूट विश्वास के साथ खड़े हो जाना है कि अक्षर हमारी आत्मा का हृदय प्रीतम का धाम है। यदि हम जीव के विकारों की तरफ देखेंगे तो जीव में तो काम क्रोध मद लोभ के विकार रहे हैं, किंतु ये सभी विकार प्रीतम के प्रेममय चितवनी की ज्वाला से भस्मीभूत पल भर में हो सकते हैं। यदि हम सच्चे हृदय से धनी की शोभा को हृदय में बसाने का प्रयास करें और कुछ दिन तक सर्वस्व समर्पण के साथ आर्त भाव से प्रार्थना करें कि हे प्रीतम, मेरे जीव के इन विकारों को दूर कर अपने प्रेम में डुबाइए, तो एक दिन आपकी प्रार्थना अवश्य स्वीकार हो जाएगी। जब आपकी आत्मा परात्म का श्रृंगार सज करके खड़ी हो जाएगी और इस दृढ़ता के साथ प्रेम की, की कदम बढ़ा देगी कि प्रीतम का निवास तो मेरी आत्मा का हृदय है, तो निश्चित है कि वह सफलता दूर नहीं रहेगी। अर्श वहदत खिलवत खसम की, हुज्जत निस्बत लिए इताई। इस चौपाई का भाव यदि हमारे मना पटल पर अंकित हो जाए तो शायद हम एक बहुत बड़ी बाजी जीत सकते हैं। अर्श वहदत खिलवत खसम की, हम कौन हैं? हमें तो ये बताया जाता है कि तुम गृहस्थी हो, सुंदर साथ हो, सेवा पूजा कर लो, तुम्हें और कुछ करने की जरूरत नहीं है। हम कौन हैं? अर्श वहदत, हम परम धाम की वहदत के स्वरूप हैं। वहदत के स्वरूप में कौन है? राज्य की वहदत में श्यामा जी हैं, सखियां हैं, महालक्ष्मी है। यदि हम परात्म की भावना से देखें कि जो मूल स्वरूप है अपने जाको कहिए परात्म, सो परात्म संग लेके विलसीय संग खसम। यदि हम अपनी दृष्टि करें कि हम परात्म स्वरूप हैं तो शायद हमारे अंदर हीन भावना ये क्यों आएगी? आप सोचिए, वेदांत के सूत्रों को रटकर माया के जीव जब ये पुकार सकते हैं कि सच्चिदानंदो हम, पूर्णानंदो हम, और आप एक दीनहीन मानव बने बैठे हैं केवल, आप अपने शरीर को देख रहे हैं, जीव भाव को देख रहे हैं। दूसरे पंथों में जो गले में लकड़ी की माला डाल ली जाती है, माथे को रंग लिया जाता है, चरणामृत प्रसाद ले लिया जाता है, परिक्रमा कर ली जाती है, उसी को देखकर आप केवल उसी उनकी नकल करना ही अपने जीवन का कर्तव्य मान बैठे हैं, तो आपको इस सत्य का बोध कैसे हो सकता है? आप अपनी दृष्टि को कालमाया युगमाया से परे परम धाम में मूल मिलावे में कीजिए और देखिए। श्रृंगार और सागर की चौपाइयों में स्वयं का मूल्यांकन कीजिए कि वाणी क्या कर रही है कि जो मूल स्वरूप है अपने जाको कहिए परातम, सो परातम संग लेके विलसिए संखसम। प्रीतम के आनंद की रसा अनुभूति हमें यहाँ इस नश्वर जगत में करनी है, परम धाम में तो है ही। कैसी मिथ्या धारणा बन गई है कि जब परम धाम में ही चितवनी करनी है, परम धाम में तो अक्षरातीत पल पल हमारे साथ है। जागने का मुद्दा क्या है? जागनी तो तभी हमारी मानी जाएगी जब इस तन छोड़ने से पहले हम अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर को देख लें। अर्श वहदत, हमारा स्वरूप क्या है? वहदत के स्वरूप है, खिलवत खसम की। आप कौन है? केवल एक चरण को याद कर लीजिए। अर्श वहदत खिलवत खसम की, मेरी आत्मा तो अक्षरातीत की खिलवत है। अक्षरातीत की खिलवत होने का तात्पर्य क्या है? प्रीतम कहाँ रहता है? आशिक अपने मासूक के हृदय में रमता है, मासूक के हृदय में आशिक और आशिक के हृदय में मासूक, प्रिया के हृदय में प्रीतमा, प्रियतमा के हृदय में प्रीतम, दोनों तो एक स्वरूप हैं। किंतु हमको ये पता नहीं, हमें इस माया की जंजीरों में ऐसा जकड़ दिया गया है, समाज की, क्षेत्र की, कर्मकांडों की बेड़ियों से हमें ऐसा जकड़ा गया है कि कोई अपनी बुद्धि का प्रयोग कर भी नहीं पाता है कि वास्तव में वाणी क्या दर्शा रही है। जिस दिन हम ये समझ जाएंगे, अर्श वहदत खिलवत खसम की, हम वहदत के स्वरूप हैं, अक्षरातीत की खिलवत हम हैं, हमारी आत्मा के हृदय में हमारा प्राणेश्वर रहता है, यही तो बोध नहीं हो पाता है। जिस दिन यह बोध हो जाएगा, क्या हम अक्षरातीत से भीख मांगा करेंगे जो आज मांगते हैं, मन्नतें मांगा करते हैं, नारियल चढ़ाते हैं और क्या क्या चीज़ें चढ़ाते हैं। जैसे दुनिया के लोग हनुमान जी के मंदिर में नारियल चढ़ाते हैं, मिठाई चढ़ाते हैं, क्या क्या चढ़ाते हैं कि हमारे देवता खुश हो जाएं। हम भी चढ़ाने लगे हैं। अपना हृदय नहीं चढ़ाते, अपना हृदय नहीं देते। प्रेम में अपना केवल हृदय देना होता है, कुछ चाहत नहीं रखनी होती है। जिस दिन हमारे पता चल जाएगा कि मेरा प्रीतम मेरे हृदय में रहता है, क्योंकि मेरे हृदय में ही उसका निवास है और मेरा हृदय ही उसकी खिलवत है, तो उस दिन सबके अंदर उमंग जग जाएगी कि जो प्राणेश्वर हमारे हृदय में अहर्निश रहता है, दिन रात रहता है, उसको हम क्यों न देखें? हमसे अच्छी अच्छी तो प्रतिबिंब की वे सखियां हैं, वेद ऋचा सखियां हैं, जो उद्धव को कहती हैं कि उद्धव तुम हमें योग का उपदेश देने क्यों आया है? जो हमारा कृष्ण है वो तो हमारे पास रहता है। गोपियों को विश्वास है, जो बेहद की गोपियां हैं, जिनको प्रतिबिंब और वेद ऋचाएं कहते हैं। हम परमधाम का दावा करते हैं, खिलवत में रहने का दावा करते हैं, किंतु हमको पता ही नहीं कि हमारा हृदय ही खिलवत है जिसमें हमारा प्रीतम रहता है। हम वहदत के स्वरूप हैं, हम उसके स्वरूप हैं और वह हमारे हृदय में रहता है। हम हक में, हक हम में और हक बिना सब ख्वाब। एक धाम हृदय में लेके उड़ाए दीजिए सब अरवा है। यदि ये सुंदर साथ इस तथ्य को अंगीकार कर ले तो शायद पूरे समाज की स्थिति कुछ अलग हो जाए। आजकल तो सारा ध्यान कलश चढ़ाने में लगा हुआ है। सुंदर सुंदर कलश सोने के, सुंदर सुंदर दरवाजे, सुंदर सुंदर सिंहासन, कीमती कीमती हार। आखिर इससे क्या होगा यदि हमने अपने स्वरूप को नहीं पहचाना कि हम वहदत के स्वरूप हैं, हम खिलवत के स्वरूप हैं। मैं अक्षरातीत की खिलवत हूँ, मैं अक्षरातीत की प्राणेश्वरी हूँ और मैं उनकी ही स्वरूपा हूँ। ये तीन चीजें हैं। हमारे अंदर एक दास भावना, हीन भावना घर कर गई है। संसार के लोग स्तोत्रों का, श्लोकों का, मंत्रों का पाठ करते हैं। हम भी माला लेकर के मंत्र जपा करते हैं। गोपियों ने तो कभी माला लेकर मंत्र नहीं जपा, क्योंकि उनका हृदय ही उनके प्रीतम का हो चुका था। कृष्ण के विरह में सौ साल विरह में तड़प गई प्रतिबिंब की सखियां, कभी माला को नहीं पकड़ा। ब्रज बांसुरी की आवाज सुनकर के ब्रज में गोपियां योग माया में पहुंची, किसी मंत्र का जप करते हुए नहीं, क्योंकि उनके रोम रोम में उनका प्रीतम बसता है। इस जागने के ब्रह्मांड में सब कुछ अक्षरातीत ने बता दिया, फिर भी परमधाम की आत्माएं इस सत्य को नहीं जान पा रही हैं कि अर्श वाहिदत खिलवत खसम की। मैं अक्षरातीत के एकत्व के स्वरूप हूं, मेरा स्वरूप वही है जो अक्षरातीत का स्वरूप है। वो स्वयं कहते हैं कि तुम रूहें मेरे तन हो, किंतु हमें विश्वास नहीं। अर्श वाहिदत खिलवत खसम की, मैं अक्षरातीत की खिलवत हूं, अक्षरातीत मेरे हृदय में दिन रात क्रीड़ा करते हैं। हम तो सोचते हैं कि अमुक महाराज जी के पास जाएंगे, वो कृपा कर देंगे तो हमारा ये काम हो जाएगा। क्या व्यापार है। हम नारियल चढ़ा दें, एक लाख का बागा चढ़ा दें तो शायद राज जी हमारे ऊपर ये कृपा कर दें। हम कृपा की भीख क्यों मांगते हैं? हमें क्या पता नहीं कृपा करने वाला हमारे हृदय के बिना रह ही नहीं सकता। कृपा करने वाला हमसे प्रेम चाहता है, हमसे माला के मंत्रों का जाप नहीं चाहता, हमसे पैसे के बल पर वो स्वर्ण सिंहासन नहीं चाहता, सोने का कलश नहीं चाहता, वो केवल यही चाहता है Tartam-Vani का प्रकाश सबके हृदय में पहुंचे और उस ज्ञान के प्रकाश में, क्योंकि बिना ज्ञान के पहचान नहीं होती है, बिना ज्ञान के प्रेम कहाँ से आ सकता है। ब्रज में ज्ञान का प्रकाश नहीं था, इसलिए ग्यारह वर्ष बीतते बीतते सबने उनको परपुरुष कर दिया, कट शब्दों से संबोधित कर दिया। इस जागनी ब्रह्मांड में भले ही प्रेम का रस सुंदर साथ में नहीं दिख रहा है, लेकिन अक्षरातीत को अपशब्दों से संबोधित करने का कोई दुस्साहस नहीं कर सकता, क्योंकि ज्ञान दर्शा रहा है कि नहीं, हमें ऐसी भाषा नहीं बोलनी है। प्रेम बिना ज्ञान के नहीं हो सकता, बिना पहचान के जो प्रेम होता है, ब्रज में बिना पहचान के प्रेम था, इसलिए ग्यारह वर्षों के बाद वह खंडित हो गया, बावन दिन का वियोग देखना पड़ा। जागनी ब्रह्मांड में ज्ञान से पहचान दी गई है। अब हमें स्वयं को जागृत करने के लिए प्रेम की तरफ कदम बढ़ाने पड़ेंगे। तो इस चौपाई को, के इस चरण को याद रखिए हमेशा। अर्श वाहिदत खिलवत कसम की, मेरा स्वरूप अक्षरातीत का है, मेरा हृदय अक्षरातीत की खिलवत है। खिलवत केवल मूल मिलावा ही नहीं, हमारा हृदय भी तो खिलवत है, और मेरे हृदय में ही तो अक्षरातीत को बैठना है। मासूक दिल मोमिन मोहल माहे बसे, मेरा प्रीतम मेरी आत्मा के हृदय में रहता है और वही उसका रंग वाला है। भागती श्री महामत अर्श रूहे उमती, भागती श्री महामत, महामती जी की आत्मा कह रही है कि अर्श रूहे उमती, परम धाम की आत्माएं पूरन कर प्रीत प्रेमे पहुंचाई। जिसको रूहें कहते हैं उसी को उम्मती कहते हैं। परम धाम की आत्माओं को संबोधित करते हुए महामती जी की आत्मा कह रही है कि हे परम धाम की ब्रह्मसृष्टियों, पूरन कर प्रीत प्रेमे पहुंचाई। पूरन कर प्रीत, तुम अक्षरातीत से पूर्ण प्रेम करो। पूरन कर प्रीत प्रेमे पहुंचाइए, क्योंकि ये प्रेम ही तुम्हें मूल मिलावे की छवि दर्शाएगा, ये प्रेम ही तुम्हें उस शिखर पर पहुंचाएगा, अध्यात्म के शिखर पर, जिसमें तुम्हारी आत्मा अपने धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर के नक्श से सिख तक की शोभा को देखेगी, संपूर्ण परम धाम की शोभा को देखेगी, और देखने के बाद स्वयं के अस्तित्व को इस तरह से समाप्त कर लेगी कि केवल तू रह जाए, जिसमें अध्यात्म का चरम लक्ष्य पूरा होता है। अर्श वहदत खिलवत खसम की हुज्जत निस्बत लिए इताई। मेरी आत्मा, तू इस बात को याद कर, हुज्जत निस्बत लिए इताई, तू यहाँ आई है, इस खेल में आई है, निस्बत का दावा लेकर। इसके बाद में क्या हुआ था? सखियों ने कहा था कि धामधनी सौ बार देखो अजमाई के तो भी न भूले हम। माया में आकर तो हम ये भी नहीं मानते कि हम परम धाम से आए हैं। हुज्जत निस्बत लिए आई, तू अपने मूल संबंध का दावा लेकर यहाँ आई है। चाहे कुछ भी माया करे, हम आपको नहीं भूलेंगे, हम अपने स्वरूप को नहीं भूलेंगे और आपको नहीं भूलेंगे। जो सुंदर साथ ये कहा करते हैं कि हमें अपनी आत्मा के हृदय को धाम बनाने का सौभाग्य नहीं प्राप्त हो सकता, क्योंकि ये तो पर आत्म का हृदय ही धाम है। यहाँ आत्मा तो स्वप्न के समान है और परम धाम में ही राज्य देखे जा सकते हैं, तो उनके लिए ये चौपाई कही जा रही है, हुज्जत निस्बत लिए इताई। मेरी आत्मा, तू अपने मूल संबंध का दावा लेकर ही तू यहाँ खेल में आई है। खेल में आते समय भी राजी ने एक ही बात पूछी थी, उतरते अरवाह सुहाके कहा अलस्तो बेरब क्या मैं तुम्हारा प्रीतम नहीं हूँ? सखियों ने तो यही कहा था कि भले न भूले हम हम आपको कभी भी नहीं भूल सकती हैं, माया चाहे कुछ भी करे। आज Tartam-Vani पुकार पुकार कर कह रही है कि परम धाम के सुंदर साथ को यह अंगीकार करना होगा कि जैसा उनका प्राणेश्वर है वैसे ही उनकी प्राणेश्वरी स्वरूपा वो स्वयं है। वो प्रेम के स्वरूप हैं तो हम भी प्रेम के स्वरूप हैं। हमारे निस्बत के स्वरूपों में क्या बसा है? केवल प्रेम। श्री मोहम्मद क्या मोमिनो परम धाम की आत्माओं को संबोधित करके अक्षरातीत कह रहे हैं कि ये निस्बत इश्क सागर, निस्बत में क्या है? इश्क का सागर है। लियो प्याले हुक्मे पियो फूल भर भर। यदि निस्बत की पहचान हो गई तो बाकी क्या रह गया? निस्बत में ही इश्क है, निस्बत में ही इल्म। जहां निस्बत है वहां सब है। निस्बत में ही इश्क है, निस्बत में ही इल्म है, निस्बत में ही इबादत है, निस्बत में ही तो सब कुछ बसा हुआ है। हम अपनी निस्बत को, मूल संबंध को ही याद नहीं रखेंगे तो क्या होगा? आप उस महारानी की कल्पना कीजिए जो अपने महाराज के साथ किसी भयानक वन में जाती है, किसी कारण से दोनों में वियोग हो जाए। यदि महारानी अपने चक्रवर्ती सम्राट प्रीतम से अलग होकर वन में खो जाए और उसको कोई ब्याध बहेलिया ले जाए अपने घर, किसी कारण से ऐसी औषधि सुंघा दे जिससे वो बेहोश पड़ी रहे, अपनी स्मृति को भुला दे, तो क्या होगा? वो तो अपने चक्रवर्ती सम्राट को भूलकर एक बहेलिया के घर नौकरानी बन जाएगी। यही स्थिति है। किंतु यदि वो अपनी स्मृति को सुरक्षित रखती है कि नहीं, मैं सम्राट की अर्धांगिनी हूं, इस बहेलिया की नहीं, तो शायद वो बाजी मार ले जाए। जागने के ब्रह्मांड में भी हमें यही करना है। इस मायावी जगत में आने के बाद हमको माया के तन मिले हैं, माया के संगे संबंधी मिले हैं, माया का ब्रह्मांड मिला है, सूरज चांद सितारे दिख रहे हैं, धन संपदा दिख रही है, यौवन वृद्धावस्था और बचपन दिख रहा है, एक तरफ मृत्यु भी दिख रही है, एक तरफ जन्म भी दिख रहा है। न जाने कितने परमेश्वर की कल्पना यहाँ की जा रही है। अनेकों हजारों पंथ हैं, सभी कह रहे हैं कि हमारा मार्ग सत्य है, हमारा मार्ग सत्य है। इसमें परम धाम की आत्माएं उलझी पड़ी है। Tartam-Vani का प्रकाश पाकर यदि वो अपने मूल संबंध का रसपान कर ले, दावा ले ले कि नहीं मैं परम धाम की आत्मा हूं, अक्षरातीत की खिलवत हूं और एकत्व का स्वरूप हूं। मैं एकत्व स्वरूपा हूं, खिलवत स्वरूपा हूं। मेरे हृदय के अतिरिक्त अक्षरातीत कहीं और नहीं रहते। जहां मैं हूं वहां अक्षरातीत को रहना होगा। और अक्षरातीत की मैं अर्धांगिनी वैसे हूं, सागर अपनी लहरों का परित्याग नहीं कर सकता, चंद्रमा अपनी किरणों का शीतलता का परित्याग नहीं कर सकता, शक्कर अपनी मिठास का परित्याग नहीं कर सकती, फूल अपनी सुगंधि का परित्याग नहीं कर सकता, सौंदर्य का परित्याग नहीं कर सकता, तो आत्मा अपने प्राणेश्वर से अलग कैसे हो सकती है? इस मूल संबंध, इस मूल निस्बत को जिसने पहचान लिया, उसने इस जागनी ब्रह्मांड में अपने को वास्तविक जागनी के शिखर पर पहुंचा लिया। यह प्रकरण हम सुंदर साथ को सावचेत कर रहा है कि सुंदर साथ, आलस की चादर ओढ़कर हम कब तक सोते रहेंगे? तीन सौ वर्ष हो गए घंटी घड़ियाल बजाते बजाते, माला जपते जपते। अब तो समय है कि युगल स्वरूप के नख से सिख तक की शोभा को हम देखें। हम सोचें कि हम परम धाम की खिलवत हैं, अर्श वहदत खिलवत खसम की। हम वहदत के स्वरूप हैं, एकत्व के स्वरूप हैं। हमारे और धनी के बीच में कोई पर्दा नहीं। तुम रूहें मेरे तन हो, तुम सो इश्क जो मेरे दिल, ये क्यों कर पाओ बका मिने जो सहूर करो समिल। और उस सत्य को देखने के लिए हम इस खेल में आए हैं। हुज्जत निस्बत लिए इताई।
अपने मूल संबंध का दावा लेकर ही तो हम माया के संसार में आए हैं। हमें यह याद रखना होगा कि हम अक्षरातीत की खिलवत हैं, अक्षरातीत की प्राणेश्वरी हैं, अक्षरातीत की हृदयेश्वरी हैं और हम में और उनमें किसी भी तरह का भेद नहीं। किंतु यह अनुभूति होगी चितवनी में डूबकर, प्रेम में ही चितवनी में, ज्ञान की चितवनी नहीं, जिसमें केवल हम सीढ़ियां थंबे गिनते रहें, आभूषणों को याद करते रहें। मस्तिष्क से चितवनी में कोई कार्य नहीं लेना है, अपना हृदय सौंपिए, हृदय से पुकारिए, अपनी अंतरात्मा के पुकार से अपने प्राणेश्वर को पुकारिए और जी भर कर निहारिए। अपने हृदय को उनके हृदय में विलीन कर दीजिए। पुनः देखिए अध्यात्म का कैसा रस बसता है। धामधनी से प्रार्थना है कि हर सुंदर साथ के हृदय में चितवनी की ऐसी प्यास जगा दे कि सुंदर साथ कर्मकांड की उबड़ खाबड़ पगडंडी को छोड़कर चितवनी के उस स्वर्णिम मार्ग पर चले, जिसमें एक तरफ वहदत का सागर लहराता है, दूसरी तरफ खिलवत का, तीसरी तरफ निस्बत का और चौथी तरफ सौंदर्य का। कुछ भी तो धामधनी ने छिपा कर नहीं रखा है, अपना हृदय खोल दिया है। इस जागने के ब्रह्मांड में हम भी तो अक्षरातीत के लिए अपना हृदय खोलें और तब ऐसा लगेगा कि हम संसार की नवधा भक्ति पर चलने के लिए नहीं आए। हम तो इस संसार में भी रहकर परम धाम में जो हमारी परात जिस रस का रसस्वादन करती रही है, इस जागने के ब्रह्मांड में भी हमें वो सारा अधिकार है। प्रीतम हमारे साथ हैं, हमारी आत्मा जीव पर बैठकर खेल को देख रही है, तो क्या हम जीव भाव से, शरीर भाव से, संसार भाव से स्वयं को अलग कर लें और फिर देखें परात्म की भावना में भावित होकर हम प्रेम से अपने हृदय में जब धनी की शोभा को निहारेंगे तो ऐसा लगेगा हमें कि हम तो परम धाम में ही हैं। इसी को कीर्तन के दूसरे शब्दों में कहा गया है, वो तो खेले प्रेमी पार पियासो देखन को तन सागर माई। उनका शरीर देखने में इस संसार में दिख रहा है, किंतु वो अपनी चितवनी के प्रेम में डूबकर परम धाम में विचरण कर रहे होते हैं। इसलिए सुंदर साथ किसी भी तरह का निराशा भाव अपने अंदर न लाए, बल्कि चितवनी की तरफ जितनी तेजी से कदम बढ़ाएंगे, अपने हृदय को निर्विकार करते हुए राज्य के पवित्र प्रेम में, अखंड प्रेम में डुबोते जाएंगे, तो ऐसा लगेगा कि हम माया के संसार में रह नहीं रहे हैं। संसार तो केवल निमित्त मात्र है, कहन कथन मात्र है। प्रीतम हर पल हमारे साथ हैं। बदत निस्बत खिलवत का सारा रस लेकर हमारी आत्मा के धाम हृदय में विराजमान है और उसको देखकर सारे संसार के लिए भी दरवाजा खोल देना है कि संसार के प्राणियों, तुम अभी तक नश्वर जगत के कण-कण में ही परब्रह्म को खोजते रहे। उस परब्रह्म को पाने के लिए तुमने अरबों वर्षों से, एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार वर्षों से तुम प्रयास करते रहे, अब Prannath जी की अमृतमयी वाणी तुम्हारे लिए प्रेम और आनंद का सौगात लेकर आई है। इसमें स्वयं डूबो और हर प्राणी को इसके लिए डूबने का अवसर प्रदान करो। प्रणाम।